क्या आपके बच्चों को पेट में कीड़े की शिकायत है? तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक सस्पेंशन जो बच्चों को दिया जाता है जब कभी भी उनको पेट में कीड़े वगैरह की प्रॉब्लम हो जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा और मैं दूंगा इस सस्पेंशन की पूरी जानकारी। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर Power Of Knowledge के नए वीडियोस को सबसे पहले पाइए।
तो दोस्तों इसका नाम है ABD Plus Suspension. ये टेन एम एल का है और इसका जो फ्लेवर है वो मैंगो है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि इसके अंदर कंपोजिशन क्या दिया गया है। तो दोस्तों ये कंपोजिशन है एल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन। दोस्तों ये एक टाइप का कॉम्बिनेशन सस्पेंशन है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि ये काम कैसे करता है, यानी ये जब हमारी बॉडी में जाता है तो ये काम कैसे करता है और ये किन चीज़ों के लिए यूज़ होता है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया दोस्तों ये ज़्यादातर बच्चों को रिकमेंड किया जाता है। तो जब ये बॉडी में जाता है तो ये हमारे जो बॉडी के वॉर्म्स होते हैं या पैरासाइट्स होते हैं, यानी पैरासाइट्स जो दोस्तों एक टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं जो आ, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो पलते हैं, बढ़ते हैं। तो या पैरासाइट्स हो या फिर आ, हो सकता है कि कोई कीड़ा वगैरह हो, वॉर्म्स जिसको कहते हैं, राउंड वॉर्म होता है और जो हमारी बॉडी में हो जाता है, तो ये या उसके होने से जो इन्फेक्शन होता है दोस्तों ये उससे हमें बचाता है। ये जो दो कॉम्बिनेशन है ये इस चीज़ के लिए काम होता है। या तो हमारी पैरासाइट्स जो बॉडी में पैरासाइट्स होते हैं उसको निकालते हैं, राउंड वॉर्म्स यानी जो कीड़ा वगैरह होता है उसको भी निकालते हैं, और कीड़ा अगर कोई इन्फेक्शन वगैरह पहुंचा रहा है हमारी बॉडी में तो उस इन्फेक्शन से भी ये हमें बचाते हैं। तो दोस्तों ये जो दोनों ड्रग हैं ये बेसिकली कीड़े वगैरह के लिए या उसके उससे होने वाले इन्फेक्शन से बचाने के लिए रिकमेंड किया जाता है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं इसके इसकी जो एक्सपायरी है वो कितनी है और इसका प्राइस क्या है। तो दोस्तों इसकी एक्सपायरी की बात करें तो ये 2021 तक है, 2019 में बना था, 2021 तक है, और इसका जो प्राइस है दोस्तों वो फोर्टी टू रुपीज़ है। अगर दोस्तों इसको बनाने वाली मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात करें तो यह है इंटास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड। और दोस्तों इसके जो यूज़ करने से पहले प्रिकॉशन क्या-क्या लेना है वो यहाँ पर दिया ही गया है, तो मैं आपको बता देता हूँ जल्दी जल्दी। तो दोस्तों ये लेने से पहले जब कभी भी कोई भी ड्रग आप लें तो दोस्तों मैंने तो आपको बताया कि ये किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है, लेकिन दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ आपको कि आप आपको अगर जब कभी भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो आप इसको यूज़ करें। जब कभी भी आपको प्रॉब्लम हो तो अपने डॉक्टर को पहले बताइए, उनकी सलाह लें, उसके बाद में आप इसको यूज़ करें। दोस्तों ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये सिर्फ इन्फॉर्मेशनल है, रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप ऐसे टाइप के कोई ड्रग यूज़ करते हैं तो मैं आपको सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों यूज़ करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है वो मैंने आपको बता दिया। आपको जब कभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप डॉक्टर से डॉक्टर की सलाह लें।
और यहाँ पर लिखा गया है कि इसे बच्चों से दूर रखें, इसको कूल और ड्राई प्लेस में रखना है, यानी ठंडी नॉर्मल टेम्परेचर जो आपका रूम टेम्परेचर होता है वहाँ पर रखिए, ज़्यादा गर्म जगह ना रखें, इसको सूखे प्लेस पर रखें और इसको कोशिश करें कि सनलाइट के कांटेक्ट में आने से बचाएं। तो दोस्तों और इसका जो लास्ट में एक और चीज़ दी गई है दोस्तों, जैसे कि ये यूज़ करने से पहले इसको आपको शेक करना है, कोई भी सस्पेंशन यूज़ करने से पहले शेक करना ही होता है और जो प्रेग्नेंट लेडी है ये उसे यूज़ ना करें। तो दोस्तों अब आ जाता है नेक्स्ट इसका जो साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं दोस्तों। पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट्स मैं आपको बता देता हूँ जल्दी जल्दी। तो दोस्तों हो सकता है कि फीवर हो जाए, चेस्ट पेन हो सकता है, कफ हो सकता है, सर दुखना भी हो सकता है, खुजली वगैरह यानी खुजली ईचिंग वगैरह हो सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, हो सकता है कि स्टमक पेन भी हो, पेट में दुखना भी हो सकता है। तो दोस्तों जब कभी भी आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स या रिएक्शन दिखे तो जल्दी से अपने डॉक्टर से कंसर्न करें और इसको यूज़ करना बंद कर दीजिए। अगर दोस्तों इसकी डोजेज की बात करें तो दोस्तों इसको खाली पेट लिया जाता है, दिन में दो से तीन बार लिया जाता है। लेकिन जब आपको इसको यूज़ करना है तो अपने डॉक्टर की सलाह लें और डॉक्टर को रिकमेंडेशन जैसे भी वो आपको करे उसके अकॉर्डिंग आपको लेना है। जैसे भी आपके फिजिशियन आपको डायरेक्शन दे, दिन में कितनी बार खाने से पहले, खाने के बाद। वैसे इसको खाने से पहले लिया जाता है, लेकिन जैसे भी आपके डॉक्टर आपको सलाह दे वैसे आपको यूज़ करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, जब तक के लिए अपने घर वालों का अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.